इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है जहाँ रायपूर में सियम रमन सिंग की बेटी अस्मिता सिंग और उनके बेटे समेट पांच लोग गुरुआर की रात करीब 9 बजे कार में आग लगने की वज़े से हुए हाथसे से बाल-बाल बच गए हैं ड्राइवर की सूजबूच से सभी लोग सकुशल हैं पुलिस ने बताया कि अस्मिता सिंग अपने बेटे और दो निजी स्टाफ के साथ सियम हाउस जा रही थी तभी 36 गड़ कलब के पास ड्राइवर को कार के एंजिन में खराबी का अंदेशा हुआ ड्राइवर ने कार धीम वायर एक्स्टिंगुशर ने कार की आग बुझाई तब मौके पर पुलिस भी पहुँच गए थी आग बुझाने के बाद कार को सड़क से हटा दिया गया सुदीप तिरपाथी इस दी मीटे संपवाद आता इस वक्त इस बड़ी ख़वर पर हमारे साथ जोड़ रहे हैं सुदीप सबसे पहले तो यह बताईए आग कैसे लगी और यह भी बताईए सबी लोग सुरक्षित तो है दिखी यह फॉर्चुनर कार है जिसमें सीम की जो बेटी है अपितर सिंग वो अपने बेटे के साथ और दो और रिष्टेदारों के साथ में से वो बहुत रहते सारह, अपनोच के साथे अपने सामने की बताई जा रहे है चिंगाली जैसा निकला है कार के इंडियन की तरब और ड्राइवर ने उसको ड्राइवर को यह सब्सक्राइब में आ गया था और जैसी खोल के देखा तो वहां से दुआ निकले लगा तो सभी को वहां से बाहर निकाला गया और बिल्कुल C.M. हाउस का गेट वहीं सामने में लगा हुआ है वहां से फिर उनको पैदल अंदर C. इस तवाम जानकारी के लिए सुदीत रिपार्ठी जी मिटा संवाद दाता रायपूर से बड़ी खबर पर जानकारी दे रहे थे तो आपको पूरी खबर एक बार फिर बताते हैं दरसल रायपूर में C.M. डॉक्टर रमन सिंग की बेटी असमिता सिंग अपने बेटे के साथ अपने पिता यानि C.M. रमन सिंग से मिलने जा रहे थी वो सिधा C.M. हाउस ही जा रहे थी और C.M. हाउस के ठीक सामने 36 गड़ कलब के सामने रायपू में बताते हैं एक बताते हैं